ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को श्रावण पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, महत्व, उपाय और पौराणिक कथा ये सब कुछ सुनाऊंगी। इसलिए आप लोग मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो को स्किप न करें और ध्यान से सुनें। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। हिंदू धर्म में पूर्णिमा का बहुत महत्व है। श्रावण मास में पड़ने वाली पूर्णिमा को श्रावण पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इस बार यह व्रत 30 अगस्त 2023 को रखा जाएगा। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। साथ ही इसी दिन रक्षाबंधन का त्यौहार भी मनाया जाता है। इस दिन कई लोग अपने घरों में भगवान सत्यनारायण की पूजा करते हैं और व्रत भी रखते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान सत्यनारायण की कथा सुनना और पढ़ना बहुत शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन पूजा करने से व्यक्ति के सारे कष्ट और दुख समाप्त हो जाते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र वर्ष के हर माह का नामकरण उस महीने की पूर्णिमा को चंद्रमा की स्थिति के आधार पर हुआ है। ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र माने जाते हैं। इन्हीं में से एक है श्रवण। श्रावण माह की पूर्णिमा का दिन बहुत ही शुभ और पवित्र माना जाता है। इस दिन की गई पूजा से भगवान शिव बहुत ही प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। श्रावण पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त 30 अगस्त 2023 दस बजकर अंठावन मिनट से शुरू हो गई और श्रावण पूर्णिमा तिथि का समाप्ति 31 अगस्त की सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक होगा। श्रावण पूर्णिमा के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि जो व्यक्ति इस दिन व्रत रखता है उसके जीवन में कई लाभ मिलते हैं। जो जातक इस दिन व्रत और सही विधि विधान के साथ भगवान गौरी शंकर की उपासना करते हैं उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस व्रत को सभी पापों को नाश करने वाला माना जाता है। इस व्रत को रखने से बुद्धि, अच्छी सेहत और लंबी आयु की प्राप्ति होती है। इस दिन देश भर में, विशेषकर उत्तर भारत में रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। पर इस दिन पूर्णिमा के साथ भद्रा का साया भी शुरू हो जा रहा है। दक्षिण भारत में इस पर्व के कई नाम हैं। श्रावण पूर्णिमा के दिन गरीबों को दान करना बेहद शुभ माना जाता है। चंद्र दोष से मुक्ति के लिए भी यह तिथि बहुत अच्छी मानी जाती है। श्रावण पूर्णिमा के दिन जनेऊ पहनने वाले हर आदमी को मन, वचन और कर्म का संकल्प लेकर जनेऊ बदलते हैं।
इस दिन गौदान का बहुत महत्व होता है। अब मैं आप लोगों को श्रावण पूर्णिमा की पूजा विधि बता रही हूँ। श्रावण पूर्णिमा के दिन सुबह किसी पवित्र नदी में स्नान करके साफ वस्त्र धारण करें। इस दिन स्नान आदि के बाद गाय को चारा डालना, चींटियों, मछलियों को भी आटा डालना शुभ माना जाता है। इसके बाद एक साफ चौकी पर गंगा जल छिड़क कर उस पर भगवान सत्यनारायण की मूर्ति या प्रतिमा की स्थापना करें। मूर्ति स्थापित करके उन्हें पीले रंग के वस्त्र, पीले फल, पीले फूल अर्पित करें और उनकी पूजा करें। इसके बाद भगवान सत्यनारायण की कथा पढ़ें अथवा सुनें। कथा सुनने के बाद चरणामृत और पंजीरी का भोग लगाएं। तुलसी दल का प्रयोग जरूर करें। इस प्रसाद को स्वयं ही ग्रहण किया जाता है और लोगों को भी बांटा जाता है। अपने भाई बंधुओं के साथ बांटकर प्रसाद को खाएं। मान्यता है कि इस विधि विधान से श्रावण पूर्णिमा व्रत का पालन किया जाए तो वर्ष भर में वैदिक काम न करने की भूल भी माफ हो जाती है और वर्ष भर के व्रतों के समान फल श्रावणी पूर्णिमा के व्रत से मिलता है। अब मैं आप लोगों को श्रावण पूर्णिमा की पौराणिक कथा सुना रही हूँ। सावन व्रत की प्राचीन कथा के अनुसार एक नगर था, उसमें तुंगध्वज नाम का राजा राज्य करता था। तुंगध्वज राजा को जंगल में शिकार खेलने का बहुत शौक था। एक दिन राजा जंगल में शिकार करने गया। शिकार करते करते बहुत थक गया। थकान दूर करने के लिए एक बरगद के पेड़ के नीचे बैठ गया। वहां उसने देखा कि काफी सारे लोग इकट्ठे होकर सत्यनारायण भगवान की पूजा कर रहे हैं। राजा को स्वयं पर इतना अभिमान था कि न उसने भगवान को प्रणाम किया, न वह कथा में गया और न ही प्रसाद लिया। प्रसाद देने पर भी न खाकर अपने नगर को लौट आया। नगर में आकर राजा ने देखा कि दूसरे राज्य के राजा ने उसके राज्य पर हमला कर दिया है। राजा ने अपने राज्य का ऐसा हाल देखकर तुरंत समझ गया कि सत्यनारायण भगवान और उनके प्रसाद का निरादर करने से ऐसा हुआ है। अपनी भूल का आभास होते ही राजा दौड़कर वापस उसी जंगल में बरगद के पेड़ के नीचे आया, जहां लोग भगवान सत्यनारायण की कथा कर रहे थे। वहां पहुंचकर राजा ने प्रसाद मांगा और अपनी भूल के लिए माफी मांगी। पश्चाताप करते देख राजा को भगवान सत्यनारायण ने माफ कर दिया, जिसके फलस्वरूप भगवान के आशीर्वाद से उसके राज्य में सब कुछ पहले जैसा हो गया। भगवान सत्यनारायण की कृपा से राजा ने लंबे समय तक राज्य संभाला और स्वर्गलोक को गमन कर गया। मान्यता है कि श्रावण पूर्णिमा की कथा को पढ़ने सुनने मात्र से मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। कहा जाता है कि यह कथा वाजपेयी यज्ञ का फल देने वाली है। बोलो जय श्रीमन नारायण। अगर आपको मेरी यह कथा और जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक
शेयर ज़रूर करें और कमेंट में ओम नमः शिवाय यह हर हर महादेव जरूर लिखें।